Hello everyone, welcome to this channel. In this video we are going to read chapter number first from English NCERT book Honeycomb class 7. The chapter's name is three questions, यानी कि तीन प्रश्न। अब यहाँ पर एक राजा था जिसके दिमाग में कुछ चीज़ें ऐसी चल रही थी कि अगर उन तीन क्वेश्चंस के जवाब उसको मिलते हैं तो वो किसी काम में असफल नहीं होगा। तो वो अपने जो संदेशवाहक थे चारों ओर अपने राज्य में भिजवा देता है और कहता है कि जो भी उसको सही जवाब देगा ना उनके तीनों क्वेश्चंस के, तो वो उनको बहुत सा इनाम देगा, रुपया पैसा और पद देगा। अब वो तीन क्वेश्चंस उसके क्या थे ये हम इस स्टोरी में देखेंगे। क्या उनको उसके जवाब मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, और मिलते हैं तो किससे मिलते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं और जानते हैं। A king has three questions and he is seeking answers to them. एक राजा था जिसके पास तीन प्रश्न थे और वो उनके जवाब चाहता था। What are the questions? वो तीन क्वेश्चंस क्या थे? Does the king get what he wants? और क्या जो राजा चाहता था उसको वो मिला या नहीं मिला? तो चलिए पढ़ते हैं। The thought came to a certain king that he would never fail if he knew three things. एक जो राजा था उसके दिमाग में हमेशा एक आ, सोच आती रहती थी कि वो कभी फेल नहीं होगा अगर वो तीन चीज़ें जान जाए। These three things were, वो तीन चीज़ें क्या थी? What is the right time to begin something? किसी काम को करने का सही समय कौन सा है? Which people should he listen to? और कौन से लोगों की बात उसको सुननी चाहिए? What is the most important thing for him to do? और उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट काम क्या है, कौन सी चीज़ ज़रूरी है जो उसको करनी चाहिए? The king therefore sent messengers throughout his kingdom, promising a large sum of money to anyone who would answer these three questions. तो जो राजा था ना, अपने इन तीन क्वेश्चंस के जवाब पाने के लिए उन्होंने अपने सभी मैसेंजर्स को, संदेशवाहकों को, दूतों को पूरे राज्य में भेज दिया और साथ ही साथ ये वादा करते हुए कि जो भी इन तीनों क्वेश्चंस के जवाब उसको देगा उसको बहुत सा धन, रुपया पैसा मतलब देगा वो। Many wise wise man came to the king, बहुत सारे बुद्धिमान व्यक्ति राजा के पास आए। But they all answered his question differently, लेकिन सबने उनके तीन क्वेश्चंस के अलग अलग जवाब दिए। In reply to the first question, अब पहला क्वेश्चन जो कि क्या था कि किसी काम को करने का सही समय कौन सा हो। Some said the king must prepare a time table. कुछ ने कहा कि राजा को एक समय सारणी बना लेनी चाहिए कि किस काम को किस समय पर करना है। And then follow it strictly, और फिर उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए। Only in this way they said could he do everything at its right time. और फिर उन्होंने कहा कि यही तरीका है जिससे जो राजा है वो अपने सभी काम सही समय पर सही तरह से कर पाएगा।
Others said that it was impossible to decide in advance the right time for doing something. कुछ लोगों ने कहा कि ये तो इम्पॉसिबल है कि किसी काम को करने का सही समय एडवांस में, यानी कि पहले ही डिसाइड कर लेना। The king should notice all that was going on. अब जो राजा था ना वो हर चीज़ पर ध्यान दे रहा था जो भी उसके आसपास हो रहा था कि लोग क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं। Avoid full, avoid foolish pleasures and always do whatever seem necessary at that time. अब राजा सबकी बात सुन रहा था तो कुछ ने कहा कि जो राजा है उसको सारी चीज़ें जो उसके आसपास हो रही हैं उस पर ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, और साथ ही साथ वो सारे काम छोड़ देने चाहिए जिससे कि उनको खुशी मिलती है, लेकिन वो सब मूर्खतापूर्ण काम है, उनको अवॉइड करना चाहिए। And always do whatever seem necessary at that time, और वही करना चाहिए जो कि किसी समय पर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो। Yet other said that the king needed a council to of a wise man who would help him act at the proper time. और कुछ ने कहा कि राजा जो है उसके पास एक मंत्री परिषद होनी चाहिए, वो भी बुद्धिमान लोगों की, जो उसकी सहायता कर सके कि कौन सा सही टाइम है और कौन से सही टाइम पर उसको किस तरह का काम करना चाहिए, कैसे रिएक्शन अपना देना चाहिए। This was because one man would, uh, find it impossible to decide correctly, क्योंकि अगर हम कहें कि कोई एक आदमी बिल्कुल सही डिसाइड करेगा किसी चीज़ को करने का एक सही समय या तरीका कोई एक व्यक्ति अच्छे से बता देगा, वो करेक्ट नहीं हो सकता, वो गलत भी हो सकता है। विदाउट हेल्प फ्रॉम अदर्स, बिना किसी की सहायता लिए अगर हम करते हैं, सिर्फ एक व्यक्ति पर डिपेंड हो जाते हैं। The right time for every action, कि वो यही बता, ये बताएगा कि किसी काम को करने का सही समय क्या है, वो व्यक्ति गलत भी हो सकता है। इसके बजाय हमें एक आदमी की सलाह ना मानते हुए एक बुद्धिमान लोगों की परिषद अपने पास रखनी चाहिए और सबकी जो चीज़ें हैं, बातें हैं, उन पर ध्यान रखकर ही कोई काम करना चाहिए। But then other said that, uh, were some things which could be urgent. लेकिन कुछ ने कहा कि ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो कि ज़रूरी होती हैं करनी, अर्जेंटली जिनको करना चाहिए। This things could not wait for the decision of the council. और ये चीज़ें, अ, किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं करती कि सही डिसीजन परिषद कब लेगी, उसको करना एट अ टाइम बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो उस टाइम पर मंत्री परिषद के डिसीजन का हम इंतज़ार नहीं कर सकते। In order to decide the right time for doing something it is necessary to look into the future. और किसी काम को करने का जो सही समय है उसको डिसाइड करने के लिए हमें ध्यान देना चाहिए फ्यूचर पर, भविष्य पर, कि भविष्य में इसका क्या परिणाम होगा। उस चीज़ को ध्यान रखते हुए भी हुए ही उस काम को करने का सही समय निश्चित करना चाहिए।
And only magicians could do that और सिर्फ जादूगर ही ऐसा कर सकते हैं। आम इंसान तो ऐसा नहीं कर सकते कि वो फ्यूचर को जान ले, फ्यूचर में क्या होने वाला है, ये तो सिर्फ जादूगर ही बता सकते हैं। The king therefore would have to go to magicians, इसीलिए राजा को जाना चाहिए जादूगरों के पास। In the answers to the second question, some said that the people most necessary to the king were his counselors, others said the priests and few others chose the doctors. अब सेकंड क्वेश्चन क्या था कि राजा को किन की बातें सुननी चाहिए, किन लोगों की बातें सुननी चाहिए। तो उस सेकंड क्वेश्चन के जवाब में कुछ लोगों ने कहा कि राजा को सुननी चाहिए अपने काउंसलर्स की, यानी कि मंत्री परिषद के जो लोग हैं, जो उसके सलाहकार हैं, उनकी बातें सुननी चाहिए और कोई डिसीजन लेना चाहिए। कुछ ने कहा द प्रेस्ट, यानी कि जो पंडित वगैरह होते हैं उनकी बातें सुननी चाहिए और तब कोई आ, काम करना चाहिए। A few others chose the doctors, कुछ ने कहा कि जो डॉक्टर्स हैं उनकी सलाह माननी चाहिए। And yet others said that his soldiers were the most necessary, और कुछ ने कहा जो उनके सैनिक हैं वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, उनकी बातें सुननी चाहिए और उसको मानते हुए ही किसी काम को करना चाहिए, उनकी बातें सुननी चाहिए। To the third question, some said science, others chose fighting and yet others religious worship. और जो तीसरा क्वेश्चन था, तीसरे क्वेश्चन के जवाब में कहा कि राजा को साइंस की तरफ यानी विज्ञान की तरफ ध्यान देना चाहिए, यानी और कुछ ने कहा कि फाइटिंग की तरफ, कुछ ने कहा रिलीजियस वर्शिप यानी पूजा पाठ में ध्यान देना चाहिए। तो as the answers to his questions were so different, लेकिन अब ये जो तीनों क्वेश्चंस के जवाब थे वो सबके अलग अलग थे। The king was not satisfied, अब जो राजा था वो संतुष्ट नहीं हुआ सबकी बातों से, जवाबों से, एंड गेव नो रिवॉर्ड, और किसी को भी उन्होंने पुरस्कार नहीं दिया क्योंकि वो सेटिस्फाइड नहीं हो पाए थे। Instead he decided to seek the advice of a certain hermit, इसके बजाय उन्होंने डिसाइड किया कि वो जाएँगे सलाह लेने के लिए किसी आम इंसान से, यानी कि हर्मिट से। हर्मिट होता है कोई साधु संत, was widely known for his wisdom, जो कि अपनी बुद्धिमत्ता के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाता था, प्रसिद्ध था बहुत ज़्यादा। The hermit lived in a wood which he never left, और जो हर्मिट था, जो संत था, महात्मा था या पंडित कह सकते हैं, वो रहता था एक जंगल में और उस जंगल को जंगल को वो सॉरी कभी नहीं छोड़ता था। He saw no one but simple people, और वो बहुत ही साधारण लोगों से मिलता था, राजा वगैरह से नहीं मिलता था। And so the the king put on ordinary clothes, और इसीलिए जो राजा था उन्होंने अपनी पहचान छुपाने के लिए कि वो कोई राजा है, उन्होंने साधारण से कपड़े पहन लिए। Before he reached the hermit's hut, the king left his horse with his bodyguard and went on alone. और वहाँ पहुँचने से पहले, यानी कि जो हर्मिट था, जो संत था, उसकी झोपड़ी में पहुँचने से पहले जो राजा था उसने अपना घोड़ा छोड़ दिया अपने बॉडीगार्ड के पास, है ना, एंड वेंट ऑन अलोन, और अकेले चला गया।
As the king came near the hermit's hut, अब जैसे ही राजा हर्मिट की झोपड़ी के पास पहुंचा, he saw the hermit digging the ground, और उसने देखा कि जो हर्मिट है यानी कि जो साधु है वो तो ज़मीन को खोद रहा था, in front of his hut, अपनी झोपड़ी के सामने। He greeted the king and continued digging. तो जो संत था जब उसने देखा कि राजा, यानी कि राजा तो उस टाइम पे वो नहीं थे, साधारण रूप बनाया हुआ था उन्होंने, तो उसका बड़ा ही स्वागत किया उन्होंने और अपना खोदना भी जारी रखा, मतलब अपने काम को नहीं रोका, स्वागत भी किया उनका और साथ ही साथ अपने काम को भी जारी रखा, मतलब खोदना जारी रखा। The hermit was old and weak and as he worked he breathed heavily. और जो हर्मिट था काफ़ी बूढ़ा था वो और कमज़ोर भी था, इसीलिए जब वो काम कर रहा था तो काम करते करते उसे बहुत ही ज़्यादा गहरी सांसें लेनी पड़ रही थी, ज़ोर ज़ोर से खींच के वो सांसें ले रहा था। The king went up to the hermit and said, I have come to you. तो जो राजा था वो गया हर्मिट के पास और उसने कहा कि मैं आपके पास आया हूँ बुद्धिमान hermit, to ask you to answer three questions, अपने तीन क्वेश्चंस के जवाब पाने के लिए। How can I learn to do the right things at the right time, कि मैं सही काम सही समय पर करना कैसे सीख सकता हूँ। Who are the people I need most, कौन से वो लोग हैं जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिनकी मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। And what affairs are the most important, और कौन से काम ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है करने। The hermit listened to the king. अब जो हर्मिट था उसने राजा की बातें सुनी, बट did not speak, लेकिन वो कुछ बोले नहीं। He went on digging, अपना काम करते रहे, मतलब कि ज़मीन खोदते रहे। You are tired, said the king. राजा ने कहा कि आप काफ़ी थक गए हो। Let me take the spade and work in your place, और आप मुझे ऐसा करने दो, अपना फावड़ा मुझे दे दो और आपका काम आपकी जगह पर मुझे करने दो। Thanks, said the hermit, giving the king his spade. तो राजा को जो हर्मिट था उसने अपना स्पेड यानी कि फावड़ा दे दिया, ठीक है। Then he sat down on the ground, और फिर वह ज़मीन पर बैठ गया। यहाँ पर ये पिक्चर में आप देख पा रहे हैं। When the king had dug two beds, जब राजा ने दो uh, क्यारियाँ खोद दी, he stopped and repeated his questions. तो उन्होंने वहाँ पर रोक दिया अपना काम करना, खोदना, और अपने तीन क्वेश्चंस जो थे वो रिपीट किए। तो हर्मिट गेव नो आंसर्स, जो जो हर्मिट था उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, बट स्टूड अप, लेकिन वो खड़े हो गए। Stretching out his hand for the spade and said, now you rest and let me work.
तो उन्होंने अपने हाथ बढ़ाते हुए राजा के हाथ से जो फावड़ा था वो ले लिया और कहा कि अब आप आराम कीजिए और मुझे काम करने दीजिए। But the king did not give him the spade, लेकिन राजा ने उनको फावड़ा नहीं दिया। एंड कंटिन्यू टू डिग, और अपना खोदना जारी रखा। One hour passed then others, एक घंटा बीता फिर दूसरा भी बीता। The sun went down behind the trees, और जो सूरज था ना वो पेड़ों के पीछे छिप गया, मतलब कहने का शाम हो गई थी। And at last the king stuck the spade into the ground and said, I came to you wise man for an answer to my questions. और ज़मीन पर अपना फावड़ा पटकते हुए उन्होंने कहा कि मैं आपके पास आया हूँ अपने क्वेश्चंस के जवाब लेने के लिए। If you can give me no answer, tell me so and I will return home. और राजा ने कहा कि अगर आप मुझे मेरे क्वेश्चंस के जवाब नहीं दे सकते तो मुझे बता दीजिए, मैं वापस अपने घर चला जाऊंगा। Here comes someone running, said the hermit. और फिर तभी क्या हुआ, अचानक देखा हर्मिट ने किसी को आते हुए, तो उन्होंने कहा कि वो यार देखो वहाँ पर कोई दौड़ता हुआ आ रहा है। The king turned round, तो जो राजा था वो पीछे मुड़ा and saw a bearded man running towards them. तो देखा एक दाढ़ी वाला आदमी था जो कि उनकी तरफ दौड़ता हुआ आ रहा था। His hands were pressed against his stomach, और उसने क्या किया था, अपने हाथों से अपने पेट को दबाया हुआ था। From which blood was flowing, जिससे खून बह रहा था बहुत ज़्यादा। When he reached the king he fainted, और जब वो राजा के पास पहुंचा तो वो बेहोश हो गया। फेंटेड का मतलब होता है बेहोश हो जाना। And he fell to the ground, और ज़मीन पर गिर गया बेहोश होके। The king and the hermit remove the man's clothing, और जो राजा था और जो हर्मिट था यानी कि संत, उसने उस आदमी के कपड़े उतारे। And found a large wound in the stomach, और पाया कि उसके पेट में बहुत बड़ा घाव था। The king washed and covered it with his handkerchief, तो राजा जो था उसने उस घाव को धोया, अच्छे से साफ किया और फिर इसको कवर कर दिया, ढक दिया अपने रुमाल से। But the blood would not stop flowing, लेकिन जो ब्लड था उसने रुकना अभी बंद नहीं किया, वो चल रहा था, बह रहा था, मतलब कहने का। The king redressed the wound until at last the bleeding stopped, और जो राजा था ना उसने बार बार उसको अच्छे से पट्टी किया जब तक कि जो घाव है उसमें से ब्लीडिंग होना बंद नहीं हो गया, खून बहना बंद नहीं हो गया। The man felt better and asked for something to drink, और जब uh, ये सब हो गया तो जो व्यक्ति था उसने अच्छा महसूस किया और मांगा पीने के लिए कुछ। The king brought fresh water, तो जो राजा था वो उसके लिए ताज़ा पानी लेकर आया पीने के लिए and gave it to him, और उसको वो दे दिया। By this time the sun had set, और उस टाइम तक जो सूरज था वो बिल्कुल छुप चुका था। And the air was cool, और वातावरण बिल्कुल ठंडा हो गया था, हवा बिल्कुल ठंडी हो गई थी। The king with the hermit's help carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. तो जो राजा था वो उस पुजारी, हर्मिट जिसे कह सकते हैं संत, उसकी हेल्प से उस घायल व्यक्ति को झोपड़ी में ले गए और वहाँ पर उसको बेड पर लिटा दिया। The man closed his eyes, तो जो आदमी था उसने अपनी आँखें बंद कर ली एंड ले क्वाइट, चुपचाप लेट गया। The king tired by his walk, अब जो राजा था वो भी थक गया था, अब चलते हुए आया था दूर से। And the work he had done, साथ ही साथ उसने काम भी किया था खुदाई खुदाई वाला। Lay down on the floor, वो भी लेट गया फ्लोर पर, फर्श पर। And slept through the night, और पूरी रात वो सोता रहा। When he awoke, it was several minutes before he could remember where he was or uh, who the strange bearded man lying on the bed was. तो जैसे ही वो उठा तो उसको थोड़ी देर, कुछ मिनट के बाद ध्यान आया कि वो कहाँ पर था और किस अजीब से व्यक्ति से, दाढ़ी वाले व्यक्ति से वो मिला जो कि बेड पर लेटा हुआ था। Forgive me, said the bearded man in a weak voice. तो जो बियर्डेड मैन, घायल व्यक्ति जो लेटा हुआ था वहाँ पर, उसने बड़ी कमज़ोर सी आवाज़ में कहा कि मुझे माफ़ कर दीजिए। When he saw that the king was awake, जब उसने देखा कि जो राजा है वो उठ गया है। I do not know you and have nothing to forgive you for, said the king. तो राजा ने कहा कि मैं तो आपको जानता नहीं और मैं आपको माफ़ किस लिए कर दूँ, ऐसी क्या चीज़ है। You you do not do not know me, कि आप मुझे नहीं जानते, बट I know you, मैं आपको जानता हूँ। I am the enemy of yours, मैं आपका दुश्मन हूँ। Who swore revenge on you, जिसने कि आपसे ठानी थी रिवेंज लेने की, बदला लेने की कसम ली थी। स्वोर का मतलब यहाँ पर कसम लेना। Because you put my brother to death and seized my property, क्योंकि आपने मेरे भाई को मौत के घाट उतार दिया था और सारी प्रॉपर्टी, उसकी संपत्ति जब्त कर ली थी। I knew you had gone alone to see that hermit and I made up my mind to kill you on your way home. और मैं जानता था कि आप अकेले गए हो संत से मिलने के लिए, इसीलिए मैंने अपना दिमाग बनाया, आपको मारने का प्लान बनाया कि जब आप वहाँ पर अपने घर लौटोगे तो लौटते टाइम रास्ते में मैं आपको मार दूँगा। बट द डे पास्ड, लेकिन दिन गुजर गया, and you did not return, और आप वापस नहीं आए। So I left my hiding place, इसीलिए मैंने अपना जो हाइडिंग प्लेस था जहाँ पर मैं छुपा हुआ था वो जगह मैंने छोड़ दी। And I came upon your bodyguard who recognized me and wounded me, और उस दौरान जो आपके बॉडीगार्ड थे उन्होंने मुझे पहचान लिया और मुझे घायल कर दिया। I escaped from him, मैं उससे तो बचाया, but I should have died if you had not stressed my wounds, लेकिन मैं मर गया होता अगर आपने मेरा जो घाव है उसको पट्टी नहीं की होती, उस पर दवाई वगैरह नहीं लगाई होती, मेरा ध्यान नहीं रखा होता। I wish to kill you and you have saved my life, कि मैं तो आपको मारना चाहता था लेकिन आपने मेरी तो जान, मेरी जान बचाई। Now if I live I will serve you as your most faithful servant, कि अगर मैं अब ज़िंदा रहा तो मैं ज़िंदगी भर आपकी सेवा करूँगा एक विश्वसनीय नौकर बन के, आपका दास बन के। And will order my sons to do the same for same, और साथ ही साथ अपने जो बेटे हैं उनको भी ये आदेश दूँगा कि वो भी आपके विश्वसनीय दास बनकर रहें, आपकी सेवा करें। फॉरगिव मी, और मुझे माफ़ कर दीजिए। The king was very happy to have made peace with his enemy so easily. अब जो राजा था वो खुश था कि उसने अपने जो अ, दुश्मन था उसके साथ एक शांति स्थापित कर ली थी। उन दोनों के बीच जो भी चीज़ें थी वो ख़त्म हो गई थी, दुर्भावना एक दूसरे के प्रति ख़त्म हो गई थी। And to have won him over as a friend, और उसके मन को जीत लिया था, एक फ्रेंड की तरह वो बन गए थे। He not only forgave him but said he would send his servants and his own sorry own doctor to look after him. और उन्होंने ना कि सिर्फ उसको माफ़ किया बल्कि एक नौकर भी उसके पास, अ, कहा कि वो एक नौकर भेजेगा उस-, उनके पास, अ, और साथ ही साथ एक डॉक्टर भी जो कि उसका ध्यान रखेगा, उसके घाव को ट्रीट करेगा। And he promise to give back the man his property, और साथ ही साथ ये वादा भी किया कि वो उस व्यक्ति को जो उसकी संपत्ति उसने जब्त की थी राजा ने, वो उसको वापस कर देगा। Leaving the wounded man, the king went out of the hut. और ये सब कहते हुए राजा जो था वो छोड़कर उस घायल व्यक्ति को बाहर झ-, झोपड़ी से आ गया। And looked round for the hermit, और हर्मिट को यानी कि उस संत को चारों ओर देखने लगा। Before going away he wished once more to get answers to his questions. जाने से पहले वो चाहता था कि एक बार और वो हामिद से मिले और अपने क्वेश्चंस के जवाब उसको शायद मिल जाए। The hermit was on his knees sowing seeds in the beds that had been dug the day before. और जो हामिद था वो पैरों के अपने घुटनों के बल झुका हुआ था और उसने अपने हाथ में बीज लिए हुए थे। उन बीजों को वो बो रहा था उन क्यारियों में जो कि उसने पहले दिन खोदी थी। The king went up to the hermit and said, for the last time I beg you to answer my questions, wise man. तो गया उन-, उनके पास और कहा कि मैं आपसे लास्ट बार बोल रहा हूँ, अंतिम बार पूछ रहा हूँ कि कृपया मुझे मेरे सभी क्वेश्चंस के जवाब आप दे दीजिए, बुद्धिमान आदमी। You have already been answered. तो जब ये हामिद तो सुनता है वो बात राजा की तो कहते हैं कि आपको तो आपके क्वेश्चंस के जवाब पहले ही मिल चुके हैं। And, uh, said the hermit still bending down to the ground. और अभी भी जो हर्मिट था वो झुका हुआ था अपना ग्राउंड पर, है ना, और जो बीज बो रहा था उस काम को उसने जारी रखा, उसको रोका नहीं, है ना। And, uh, the king as stood before him, और जो राजा था वो उसके सामने खड़ा हुआ था। How, uh, how have I have been, I been sorry been answered, what to do you mean. तो मुझे, uh, ये कैसे जवाब मिल गया, मेरे तीन क्वेश्चंस का जवाब मुझे कैसे मिल गया, आप बताइए इसका क्या मतलब है। Do you not see, कि क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता? Replied the hermit, if you had not pitied my weakness yesterday, अगर आपने मुझ पर मेरी कमज़ोरी पर दया नहीं दिखाई होती, and had not dug these beds for me, और कल मेरे लिए ये क्यारियाँ आपने या गड्ढे जो भी हैं वो नहीं खोदे होते, you would have gone away, तो, तो आप चले गए होते कल ही। Then that man would have attacked you, और उस टाइम पर वो जो व्यक्ति था घायल जो अब है वो आपको रास्ते में आक्रमण कर सकता था आपके ऊपर। And you would have wished you had stayed with me, लेकिन आपने क्या, अ, इच्छा की कि आप मेरे पास रहोगे, तो आप मेरे पास रुके, इसीलिए आपकी जान बच गई, आप पर अट्रैक्ट, अटैक्ट नहीं हुआ। Sorry. So the most important time was when you were digging the beds. तो इसीलिए सबसे ज़रूरी समय कौन सा था? वो समय जब आप क्यारियाँ खोद रहे थे। And I was the most important man, और उस टाइम पर मैं सबसे ज़रूरी व्यक्ति था आपके लिए। And to do me good was your most important business, और मेरे साथ अच्छा करना ये आपका उस टाइम पर सबसे ज़रूरी काम था। Afterwards when the man run to us, the most important time was when you were caring for him. और उसके बाद जब वो व्यक्ति आपके पास दौड़ता हुआ आया तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम था उसकी केयर करना। Because if you had not dressed his wounds, he would have died without having made peace with you. कि अगर आप उसके घाव ठीक नहीं करते, मरहम पट्टी उसकी नहीं करते तो वो मर जाता और एक तरीके से आपके सर पे बोझ रह जाता, और आपने एक दोस्त को जो जीत लिया है अब वो चीज़ आपको नहीं मिल पाती, शांत आप अंदर से नहीं रह पाते। So he was the most important man, और इसीलिए उस टाइम पर वो व्यक्ति आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट था। And what you did for him was your most important business, और उसके लिए जो आपने किया उस टाइम पर वो आपका सबसे ज़रूरी काम था जो आपको उस टाइम पर करना चाहिए था। Remember then, there is only one time that is important and that time is now. और याद रखना कि जो सबसे सही समय है वो टाइम अब है, यानी कि अभी जो करना है वो अभी की परिस्थिति को देखते हुए सही जो लगे वो करना चाहिए। It is the most important time because it is the only time we have any power to act. तो अभी का जो समय है वो सबसे महत्वपूर्ण समय है, क्योंकि ये जो समय है इसमें हमारे पास ताकत होती है कि हम किसी चीज़ के प्रति किस तरीके से रिएक्ट करें और उसका क्या परिणाम हमें मिलता है। The most necessary person is the person you are with the particular moment. और जो सबसे ज़रूरी व्यक्ति है वो अभी के टाइम पर आपके पास जो है, आपके सामने है, इस पल वही है। For no one knows what will happen in the future, क्योंकि कोई नहीं जानता कि भविष्य में क्या होगा। And whether we will meet anyone else, और हम मिलेंगे या नहीं मिलेंगे या किससे मिलेंगे नहीं पता फ्यूचर का। The most important business is to do that person good because we were sent into this world for that purpose alone. और इसीलिए जो सबसे महत्वपूर्ण काम है वो किसी भी व्यक्ति के साथ अच्छा करना है, उसके भले के लिए काम करना है, क्योंकि भगवान ने हमें अगर इस संसार में भेजा है तो इसी मकसद के लिए भेजा है। सो, ये था आपका चैप्टर। इसी के साथ ये स्टोरी आपकी ख़त्म होती है। आई होप कि आपको समझ आया होगा। And thanks for watching and we will meet again in next video with next topic. Okay, thanks for watching again. Bye, have a nice day.